मशरूम की ये recipe बहुत आसान है, बहुत क्विक है और बहुत tasty है। तो welcome है आपका Samad's Kitchen में। यहाँ पर मैंने बटन मशरूम लिए हैं, धो करके साफ़ कर लिया है। कई बार क्या होता है, मशरूम जब थोड़े से बासी होने लगते हैं तो ऊपर वाली लेयर उनकी ऐसे ब्राउनिश होने लगती है, तो उसको हम निकाल देते हैं इस तरह से। तो इससे ये बिल्कुल क्लीन हो जाते हैं, बिल्कुल हल्का हल्का सा इसको खुरचना है तो देखेंगे आप बिल्कुल मशरूम नीट एंड क्लीन हो जाएगा। इसी बीच आप वीडियो किस देश किस सिटी से देख रहे हैं अगर आप मुझे बता देंगे तो मुझे बड़ी खुशी होगी और मैं आपको thanks भी बोल पाऊँगी। तो इस तरह से सारे मशरूम क्लीन कर लेंगे और उसके बाद इनको पीसेस में कट कर लेंगे। तो जो बड़े वाले मशरूम हैं उनको मैं चार पीस में कट कर रही हूँ और जो छोटे हैं उनको ऐसे दो में ही रहने देंगे। झटपट इंस्टेंट recipe है, बहुत ही यमी और बहुत ज़बरदस्त सी है जो आपको बहुत पसंद आएगी। और ये मशरूम कट करके तैयार हो गए। हरी प्याज ली है मैंने, इनको भी रफली ऐसे चॉप कर लेंगे। अभी प्याज भी कट गई यहाँ पे। अब हमें चाहिए दो गाजर और गाजर को ऐसे गोल स्लाइस कर लेंगे। गाजर भी कट गई हमारी। अब चाहिए सिर्फ एक मसाला जो कि है काली मिर्च। काली मिर्च का टेस्ट इसमें बहुत ही बढ़िया लगने वाला है। दरदरा सा क्रश कर लेंगे। अगर आप नहीं क्रश करना चाहते तो फिर आप पिसा पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, पर अगर आप फ्रेश करेंगे तो बहुत अच्छा बनेगा ये। अब एक पैन में लिया है मैंने बटर और बटर के साथ थोड़ा ऑयल भी डाल देंगे जिससे बटर हमारा जले नहीं। इसके साथ इसको थोड़ा सा गर्म करेंगे, ढेर सारा लहसुन कटा हुआ डालेंगे, लहसुन को थोड़ी देर भूनेंगे। लहसुन का फ्लेवर बहुत ही बढ़िया लगने वाला है। बटर और लहसुन की खुशबू बहुत ही ज़बरदस्त आ रही है इस टाइम पे। अब इसमें डाल देंगे काटे हुए मशरूम, साथ में गाजर। और अब मेन काम है यहाँ पर इसको हम ऐसे ही पकाएंगे। तो मीडियम लो फ्लेम पर इनको छोड़ देंगे जिससे ये फ्राई होंगे और गलेंगे। बीच-बीच में चलाते रहेंगे तो पाँच से छः मिनट में ये काम हो जाएगा। थोड़ा सा पानी रिलीज़ होगा इसका और उसको हम ड्राई कर लेंगे। तो देखिए कुछ इस तरह से मशरूम हमारे फ्राई हो गए हैं और गाजर भी अच्छे से पक गई है। नमक डाल देंगे इसमें ज़रूरत के हिसाब से, आधा चम्मच नमक डला है और कुटी हुई काली मिर्च। साथ में डालेंगे थोड़े से चिली फ्लेक्स और इसको मिक्स करेंगे सभी चीज़ों को। एक मिनट तक ऐसे ही भून लेंगे इनको। और अब डाल देंगे इसमें ये प्याज कटे हुए और प्याज के साथ भी इसको भूनेंगे। अभी बढ़िया सा ये भुन चुका है और इसको हमें ऐसे ही ड्राई रखना है। तो अब ये बिल्कुल परफेक्टली प्याज भी कुक हो गई है, बहुत ज़्यादा इसको पकाने की ज़रूरत नहीं है। गैस को बंद करेंगे और इस पर नींबू डाल देंगे।
थोड़ा सा बटर ऊपर से और डालेंगे क्योंकि इसमें बटर का ही फ्लेवर बहुत बढ़िया लगने वाला है। मिलाने के बाद इसको गर्मा गर्म सर्व करें। आप टी टाइम स्नैक की तरह खा सकते हैं, इसको सब्ज़ी की तरह खा सकते हैं। और ये है हमारे butter garlic mushroom with carrots. बहुत ही यमी बने हैं, इंस्टेंट है, Tasty है और मुझे तो बहुत पसंद आए। और आपको कैसे लगे आप मुझे ज़रूर फीडबैक दीजिए। अगर आपको रेट करना है इस recipe को ज़ीरो से टेन मार्क्स देने हैं तो कितने मार्क्स देंगे वो भी मुझे बताइए। देखते रहिए Samad's Kitchen ऐसे ही मज़ेदार और बहुत आसान recipes के लिए। Thank you so much.